Hey guys, welcome back. अब तक की वीडियो सीरीज़ में हमने लिस्ट के बारे में सारा कुछ बात कर लिया है कि लिस्ट में हम क्या कुछ कर सकते हैं। तो अब इस वीडियो से हम बात करना शुरू करेंगे टूपल्स के बारे में। टूपल्स क्या होती है और हम टूपल्स को कहाँ कहाँ यूज़ करते हैं, हम इस वीडियो में वही बात करेंगे। टूपल्स क्या होती है? टूपल्स भी एक लिस्ट की तरह डेटा स्ट्रक्चर है। हम लिस्ट में जैसे कोई भी आइटम स्टोर कर सकते थे, हम वैसे ही टूपल में भी कोई भी आइटम स्टोर कर सकते हैं। हम किसी भी डेटा टाइप्स के आइटम टूपल में स्टोर कर सकते हैं। इवन हम टूपल के अंदर लिस्ट भी स्टोर कर सकते हैं और हम लिस्ट के अंदर भी टूपल स्टोर कर सकते थे। तो आप सोच रहे होंगे कि हम अभी तक लिस्ट के साथ काम कर रहे थे तो हमें टूपल की ज़रूरत ही क्यों पड़ी, हम टूपल को यूज़ क्यों करते हैं? तो उसके लिए हम सबसे पहले जानते हैं टूपल क्या होता है। तो जैसे हम लिस्ट बनाने के लिए स्क्वायर ब्रैकेट को यूज़ करते थे, हम टूपल बनाने के लिए राउंड ब्रैकेट यूज़ करेंगे। अगर हम स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करते थे तो Python को पता चल जाता था कि हाँ ये लिस्ट है। लेकिन अगर हमें टूपल को बनाना है तो हम स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर नहीं, हम राउंड ब्रैकेट के अंदर कोई भी आइटम डालेंगे तो Python को पता चल जाएगा कि हाँ ये टूपल है। तो चलिए हम एक टूपल बनाते हैं टेम्परेचर का, 31, 22, 33। तो ये हो गया एक टूपल। अब अगर मैं इस टेम्परेचर वेरिएबल का टाइप फंक्शन को यूज करके डेटा टाइप प्रिंट करवाऊं तो देखिए हमारे पास क्या आउटपुट आएगा। हम यहाँ पे प्रिंट करवा रहे हैं टाइप टेम्प, और मैं इसे सेव करके अगर रन करूं तो ये देखिए हमारे पास क्लास टूपल है। इसका मतलब हमारा जो टेम्परेचर है ये एक टूपल है। तो टूपल और लिस्ट में क्या डिफरेंस होती है? हम कोई भी आइटम लिस्ट में भी स्टोर करवा सकते हैं, हम कोई भी आइटम टूपल में भी स्टोर करवा सकते हैं। तो आप ये सोच रहे होंगे कि लिस्ट और टूपल में डिफरेंस क्या है। तो लिस्ट और टूपल में एक सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि लिस्ट म्यूटेबल है और टूपल इम्यूटेबल है। म्यूटेबल और इम्यूटेबल में डिफरेंस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। मैं सबसे पहले एक लिस्ट बनाता हूँ और लिस्ट में मैं असाइन करता हूँ सेम वैल्यू 31, 22, 33। और अब हम चाहें तो लिस्ट में कोई भी आइटम अपेंड कर सकते हैं, कोई भी आइटम डिलीट कर सकते हैं, कोई भी आइटम रिमूव कर सकते हैं। हम मॉडिफाई कर सकते हैं लिस्ट को, जैसे हम यहाँ पे कर सकते हैं एल I dot pop, और मैं सिंपली यहाँ पे प्रिंट करवाऊँ एल आई, और मैं अगर सेव करके रन करूँ तो हमारे पास लास्ट आइटम यहाँ पे लिस्ट में डिलीट हो चुका है। तो अगर मैं सेम चीज़ टूपल के साथ करना चाहूँ कि मैं टूपल में कोई आइटम डिलीट करना चाहूँ, कोई आइटम ऐड करना चाहूँ, तो क्या मैं वो कर सकता हूँ? जी नहीं, मैं वो नहीं कर सकता। अगर मैं प्रिंट करवाऊँ टेम्प डॉट पॉप और मैं अगर इसे सेव करके रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास एरर आया है। हम टूपल में कोई भी आइटम को ऐड, डिलीट, रिमूव नहीं कर सकते। जो एक बार टूपल में आइटम बन गया हम उसे चेंज नहीं कर सकते। यही मेन डिफरेंस है टूपल और लिस्ट में। टूपल एक इम्यूटेबल है, जिसका मतलब कि हम कोई भी आइटम उसमें ऐड नहीं कर सकते, कोई भी आइटम हम उसमें एडिट नहीं कर सकते, कोई भी आइटम हम उसमें डिलीट नहीं कर सकते, और लिस्ट में हम उस सारे चीज़ कर सकते थे। तो आप सोच रहे होंगे कि फिर टूपल को यूज़ करने से अच्छा तो हम लिस्ट यूज़ कर लें, लिस्ट हमें ज़्यादा फीचर प्रोवाइड करता है, पर नहीं, हमें कोई कोई डेटा ऐसा चाहिए होता है जिसे हम कभी भी डिलीट ना कर पाएँ और कभी भी हम उसे मॉडिफाई ना कर पाएँ। जैसे अगर हमारे पास किसी डेट का टेम्परेचर है 33.3, 45.7 और 21.6, अगर हमारे पास ये किसी डेट का टेम्परेचर है और हम नहीं चाहते कि ये कभी भी इंटेंशनली या बाय मिस्टेक ये एडिट हो जाए या ये डिलीट हो जाए, तो इसके लिए हम टूपल को यूज़ करते हैं कि हमारे पास ये डेटा सेफ रहे। और टूपल की खास बात यह है कि ये लिस्ट से फास्ट है। हम टूपल में कोई भी ऑपरेशन करेंगे वो लिस्ट से ज़्यादा जल्दी परफॉर्म होगा, और टूपल मेमोरी में कम स्पेस लेती है लिस्ट से। तो हम अगर टूपल में सेम डेटा स्टोर करें और लिस्ट में सेम डेटा स्टोर करें तो हमारा टूपल वाला वेरिएबल मेमोरी में कम जगह लेगा लिस्ट लिस्ट के कंपैरिजन में। तो ये मेजर डिफरेंस है टूपल और लिस्ट के ऊपर। तो आई होप आपको टूपल समझ में आया होगा। अब हम बात करते हैं कि हम टूपल को कैसे कैसे बना सकते हैं। हम चाहें तो जैसे लिस्ट को रेंज फंक्शन को यूज़ करके बनाए थे, तो वैसे ही हम टूपल को भी रेंज फंक्शन को यूज़ करके बना सकते हैं। अगर जैसे मैं यहाँ पे एक टूपल बनाता हूँ नम नाम का, और नम को मैं रेंज फंक्शन से इनिशलाइज करता हूँ और मैं यहाँ पे डालता हूँ वन टू इलेवन। अगर मैं वन टू इलेवन डालूंगा तो वन टू टेन तक का रेंज हमारे पास प्रिंट हो जाएगा। और अगर हमें इसे लिस्ट में कन्वर्ट करना होता था तो हम यहाँ पे लिस्ट फंक्शन यूज़ करते थे। और अगर अब मैं सेव करके इसे प्रिंट करवाया तो ये देखिए हमारे पास यहाँ पे लिस्ट प्रिंट हो चुकी है। आप इसका डेटा टाइप भी चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ नहीं कर रहा हूँ। अब मैं यहाँ पे ऐसे ही एक टूपल भी बना सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे num two is equal to tuple, tuple function के अंदर मैं रेंज फंक्शन को कॉल किया और उसमें मैं कोई भी सीक्वेंस डाला, जैसे मैं डाला वन टू हंड्रेड, तो हमारे पास वन टू नाइन्टी नाइन हमारे पास एक टूपल बन के आ जाएगी। तो ये देखिए मैंने इसे प्रिंट नहीं करवाया, प्रिंट नम टू।
तो हम ऐसे, ये देखिए, हमारे पास एक पहले लिस्ट बन के आई है जो कि स्क्वायर ब्रैकेट में है, और हमारे पास एक टुपल बन के आया है जो कि हमारा राउंड ब्रैकेट में है। तो हम ऐसे टुपल को क्रिएट कर सकते हैं। अगर हम चाहें तो हम मैनुअली भी इसमें डेटा डाल सकते हैं और हम चाहें तो रेंज फंक्शन को यूज़ करके भी डाल सकते हैं। तो ये तो ही कि हम टुपल को कैसे बना सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आप कई सारे बार कुछ इस तरीके का सिंटैक्स देखेंगे। तो आपको क्या लगता है ये क्या हो रहा है? नेम के अंदर हर्ष है, नेम के अंदर यश है, नेम के अंदर प्रीति है। और अगर अब मैं इसे सिंपली प्रिंट करवाऊं नेम को, तो हमारे पास क्या प्रिंट होगा? मैं सेव करके अगर रन करूं तो देखिए हमारे पास टूपल के अंदर सारे नाम प्रेजेंट हैं। हमने यहाँ पे जितने भी नाम दिए थे टूपल के अंदर डिफाइन हो चुके हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम टूपल को बिना पैरेंथेसिस के भी इनिशलाइज कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे पैरेंथेसिस नहीं लगाया हूँ तो भी मैं टूपल बना चुका हूँ और मैं ऐसा कुछ लिस्ट में नहीं कर सकता था। आप चाहें तो आप टूपल ऐसा बनाएं, आप चाहें तो टूपल ऐसा बनाएं। ओके, मैं अगर इस नेम का टाइप चेक करूं तो देखिए हमारे पास नेम है टूपल टाइप का। तो ये था टूपल। अब एक लास्ट चीज़ मैं इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ कि अगर हमें कोई टूपल बनाना है जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही वैल्यू हो तो हम वो कैसे बनाएंगे। अगर मैं यहाँ पे name is equal to curly braces के अंदर यहाँ लिखूँ हर्ष, और मैं अगर इसे सेव करके और मैं इसका टाइप देखूं, प्रिंट टाइप ऑफ नेम, अगर मैं ये चेक करूं तो आपको क्या लगता है ये नेम टूपल है? जी नहीं, ये टूपल नहीं है। अगर मैं सेव करके रन करूं तो ये देखिए हमारा ये स्ट्रिंग है। और अगर मैं सेम टू सेम कोई नंबर बनाऊं, नम इज इक्वल टू, और उसको भी एक ही इनिशलाइज करना है वन से, और मैं टाइप फंक्शन में नम डालूं तो क्या ये टूपल है? सेव करके अगर रन किया तो ये देखिए ये इंट है, ये भी टूपल नहीं है, ये भी इंट है। तो आप सोच रहे होंगे हमने यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस लगाया है तो ये टूपल ही होना चाहिए, तो ये टूपल क्यों नहीं है? अगर हमें टूपल में सिर्फ और सिर्फ एक ही आइटम रखना है तो हमें टूपल के एंड में कॉमा लगाना ज़रूरी है। अगर मैं यहाँ पे कॉमा लगाया और यहाँ पे भी कॉमा लगाया और अब मैं टाइप ऑफ नम किया जो कि इसका है, तो अब मैं सेव करके अगर रन किया तो ये देखिए हमारे पास ये टूपल है। तो अब मैं नेम वेरिएबल का भी चेक करता हूँ और मैं सेव करके अगर रन करूँ तो ये देखिए हमारे पास नेम वेरिएबल भी एक टूपल बन चुकी है। तो हम ऐसे अगर एक ही वेरिएबल असाइन करना होता है टूपल में तो हम ऐसे टूपल असाइन करते हैं। तो आई होप आपको टूपल के बारे में काफ़ी कुछ पता चला होगा इस वीडियो से।
अब नेक्स्ट वीडियो से हम टूपल में फंक्शन कौन कौन से यूज़ करते हैं, मेथड कौन कौन से यूज़ करते हैं, टूपल इनसाइड लिस्ट और लिस्ट इनसाइड टूपल, ये सारे चीज़ हम बात करेंगे। और हम बात करेंगे कि हम टूपल्स में लूप कैसे चलाते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching this video and please like my video and subscribe to my channel for more quality content.